हें गाईज वेलकम बैक टुझे स्क्रीन से वी आज मैं एक्स्प्लेन करने वाली हूँ पंचायत वेब सीरीज का सीजन थ्री सीजन थ्री स्टार्ट करने से पहले सीजन बन और सीजन टू का थोड़ा रिकैब कर देते हो तो वेब सीरीज का में कैरेक्टर अभी से कैट एस्पिरेंट है अभी ये सचीव की पोश्ट वर फुलेरा गाउ में है अभी से एक अपनी सिटी वाली लाइफ को बहुत मिस करता है और सचीव की पोश्ट की अच्छी इंकम भी नहीं है तो ये फुलेरा में रहकर अपने मन्जु देवी है स्मार्ट लेडी बट इलिटरेट है और इनकी पोश्ट का ज्यादा फाइदा इनके हस्बेंड प्रिजबूशन ले रहा है प्रधान पती डियम को इस बात का पता चल गया पर मन्जु देवी ने बात को संभाल लिया तब से डियम मेडम प्रिजबूशन से गुस्सा है अभिशेक ने पुलेरा गाउं में अपनी इंटेलिजेंस और अच्छी ठिंकिंग से मन्जु देवी और प्रिजबूशन दोनों का दिल जीत लिया है इनसे अलग अभिशेक का हैलपर विकास और एक सहीद का पिता प्रलाद ये सब भी दोस्त हैं साथ में ब और लोगों को उसके अगेंस्ट भड़काता भी रहता है सीजन टू में प्रिजबूशन विधायक से रोड बनवाने को फंड्स लेने गया बट विधायक ने उनको एक रेली के काम में लगा दिया वहां से पुलिस प्रिजबूशन विकास और प्रलाद को अरेश्ट करके ले गई जब अभिशेक को ये पता चला तो इसने सभी को जेल से चुटवाया पर विधायक को इस बात पर गुस्टा आ गया और इसने अभिशेक को पोखत सुनाया ब्रिजबूशन थोड़ा पट्टू टाइप का है तो ये अभिशेक की साइड से कुछ नहीं बोला इसलि लेने को फुलेरा काउं आया पर यहां से मंजू देवी ने बाकी लेडीज के साथ मिलकर विधायक को वापस बगा दिया अब गुस्से में विधायक ने अभिशेक का ट्रांसफर करा दिया अब सीजन थी शार्ट होता है इस्टार्टिंग में अभिशेक अपने घर आया कि यट का हुआ है चुकि वहां रिंकी जो है रिंकी से अलग इसके वहां पर अच्छे दोस्त भी बन गए थे पर इसका प्रेंट सिधार्थ इसे कैट की एक्जाम प्रप्रेशन पर फोकस करने को वोल रहा है क्योंकि थ्री मन्स बाद एक्जाम है और ऐसे में किसी और के लिए कोई भी नहीं है इंफेक्ट ओफिस का भी ताला लगा हुआ है जब यह प्रदान को कोल करता है तो ब्रिज बूशन दे निवस अचीव सुनते ही कॉल कट कर दी फिर यह अपने हैल्पर विकास को को कोल किया पर वो भी क्ट कर देता है अभी यह परिशान होकर का हाथ है तो यह प्रथान से सीधा पंगालेगा तभी यहां विकास दूर से चेक करने आया कि यह निव सचीव कर क्या रहा है निव सचीव ने विकास को बुला कर ओफिस की चाबी मांगी बट विकास वासे पिना कुछ बोले भाग दिया तो अभी भूशन निव सचीव की इ वापस लाना चाते हैं यह तभी हो पाएगा जब यहां निव सचीव जोईन ना कर पाए तो प्रिजबूशन ने विकास को बुलाद के साथ उस निव सचीव को ड्राने धमकाने बेज दिया ताकि वो जोईन ना कर पाए अब विकास प्रलाद के बास गया यह अपने बेट तो ये लोग निव सचीव को ही तोड़ देंगे तो निव सचीव विदायक को कोल करके सब बता दिया अब विदायक अपने गुंडों के साथ फुलेरा गाउं जाने लगता है ताकि वहाँ सभी के हाथ पर दोड़ कर निव सचीव की जोइनिंग करा है डियम ने फुलेरा की प्रधान मन्जू को कोल करके ओफिस बुला लिया ताकि वह प्रलाद को सचीव की ओफिस से हटाए मन्जू सीधा ओफिस गई और प्रलाद को वहाँ से हटने को बोलती है और ये विधायक से बंगा भी नहीं लेना चाथी तो प्रलाद को वहाँ से हटने को बोल रही है प्रलाद एक सखीद का पिता है डियम भी उनकी रेस्पेक्ट करती है तो डिरेक्ट कोई एक्शन नहीं ले रही पर फिर प्रलाद यहां से ये बोलकर चला गया अपने उपर होने की वज़े से फुदकना स्टार्ट कर दिया तब प्रणाद ने इसका सर पोड़ने को पास उठा लिया आज ये मरेगा बट तभी डियम मैम का कोल आया और उन्होंने बताया कि विधायक को दो साल की जेल हो गई है आज वो जिसको टियरिंग के लिए गया रो हुआ है विधायक ने अपने पडोसी के कुट्टे को किड्नैप करके मरवा दिया था क्योंकि वो विधायक पर भोका करता था रूमर्स तो ये भी है कि विधायक उस कुट्टे को मार कर खा गया है अब जब विधायक जेल चला गया है तो डियम मैम ने बोला कि ये अभ अभिशेख को कोल करके पूरी बात बता दी कि इसकी प्रेयर्स की वज़े से वो कमीना विदायक जेल चला गया है और अभिशेख का ट्रांस पर रुक गया है अब अभिशेख खुस ये फुलेरा वापस जोइन करने आ जाता है नेक्स्ट एपिसोड की स्टार्टिंग जगमो टाइप की है इन्होंने पूरी फैमिली को अपने कंट्रोल में किया हुआ है जगमोहन अम्मा को बहुत प्यार करता है तो उनके आगे ज्यादा कुछ नहीं बोलता तब ही बाहर से प्रदान जी के छीखने की आवाज आई बिजभूशन ने मंजो देवी को गिरा दिया है इनकी पाइक रास्ते में गड़े की वज़े से किर गई जगमोहन तो प्रदान जी की हेल्प कर रहा है पर अम्मा को इसमें भी फन लग रहा है यूगि जब ये प्रदान लोग गड़ों में गिरेंगे तब ही रोड्स को पक्का बनवाएंगे पिर अभिशेक को दिखाया जबता है ये भूशन को उसका हतोड़ा उठाकर ले जाने को बोल रहा है और साथ में ये भी बोल रहा है कि भूशन इसे इनकी पॉलिटिक्स की फाइट में ना फसाए पिर इसके ओफिस में रिंकी आई ये वापस उसी टंकी पर चाय पीने जा रही थी तो सोचा कि अब इ देखे गई नहीं अंदेरी की वज़े से तो कोई फाइदा नहीं होने वाला जाने का अब रिंकी यहां से सैडो कर चली गई पिर अभी शेक के पास वशी जगमोहन की अम्मा हेल्प लेने को आई इनको जगमोहन ने घर से निकाल दिया है क्योंकि ये खाती बहुत ज़ाद है कि दो दिन से एक टूटी सी जोपड़ी में अकेले रह रही है तो अभी सचीव से हेल्प लेने आई है ताकि सचीव इनको गवर्मेंट स्कीम के एक पक्का मकान दिला पाए अम्मा की हरकते साफ बता रही थी कि ये एक्टिंग कर रही है पर अपने भूले भाले सचीव जी इनकी बातों में फस गए अभिशेक बिचारी अम्मा को जाते हुए लोकी गिफ्ट करता है ताकि ये लोकी बना कर खा पाए अब अभिशेक को प्रदान ने अपने घर बुला लिया क्योंकि मंचू को पैर पर जादा ही चोटा गई है अभिशेक इनसे पूछता है कि कह अभी गिरे थे तो प्रिजबोशन पूरी बात बताया कि ये जगमोहन के घर के बाहर गिरे थे तब अभिशेक को पता चला कि कल तो जगमोहन की अम्मा जगमोहन के साथ ही रह रही थी जबकि ओपिस आकर वो गवर्मेंट स्कीम से पका घर लेने को जूट बोली कि टूट इस जोपडी में रही है अब प्रिजबोशन अभिशेक को अम्मा के घर सच पता करने को बेजता है अम्मा सच में एक टूटी सी जोपडी में रही थी और जगमोहन अपनी वाइफ के साथ सब तमासा देख रहा है अम्मा खुस हो गए क्योंकि अब अभिशेक अम्मा को पाए बट अगर सच बोल रही होगी तो लोकी अभी भी अम्मा की ही जोपडी में होगी बट अम्मा बोली कि ये पूरी लोकी खा गई जबकि इनकी जोपडी का चूला धंडा पड़ा हुआ था तो अभिशेक जगमोहन के घर में जबरदस्ती गुसकर लोकी ढूडने लग गढ़ों में गिर गई जिससे पूरे गाओं में प्रदान जी का मजाग बन जाएगा बट अभिशेक को इस सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता ये यहां से चला गया पर ब्रिज भूशन जो की ओल्रेडी फट्टूडा इपका है इसको तो गाओं में अपना ऐसा मजाग नही करने वाला ये नीडी लोगों को ही घर दिलवाएगा उदर जगमोहन ने मंजु के लिए घर पे डोक्टर भी बिजवा दिया ये बोलके कि उनको चोट लगी है तो ब्रिज भूशन होडर जाता है बतनामी से ये मंजु को लेकर अभिशेक के पास गया अब मंजु के बोलन बट घर पाने का यही एक रास्ता है उपर से अम्मा इतनी चालू चीज है ये बोल रही है कि तू लात मार के निकाल दे आगे का ड्रामा ये खुद दिखा देगी गाउवालों को चिला चिला के तो जगमोहन गाउवालों के लिए ड्रामा किया और अम्मा को घर से निकाल दिया बट अंदर से जगमोहन बैड फील कर रहा था जबकि अम्मा जी बहुत खुशे नियोगर मिलने को लेगे अब नाइट में अभिशेक चाय पीने को टंकी पर जाने लगता है और इसको दिंकी भी मिल गई ये भी नाइट में उसी टाइम आ गई थी जब अभिशेक न पर ले जाते हैं यहां मंजू परलाद का ध्यान रखने को बोल रही है पर ना परलाद किसी दिन अपने बेटे की डेट के गम में मर जाएगा अब यही पर सेकेंड एपिसोर्ड भी कतम हो जाता है बाकी के एपिसोर्ड आपको जल्द ही मिल जाएंगे आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना इसके अलबा हमारी एक और फ्री सर्विस है जहां पर आप शॉपिंग में भी अच्छा पैसा बचा सकते हो इसमें बस आप लोगों का सब्सक्राइब करने के बाद सर्च करें सेफ पैसा देन यह रहा ग्रूप अब जॉइन हो जाएए और ग्रूप में जरूर एक्टिवेडर केडरर ओली 444 रूपीज में बुक किया है इसी के साथ ही सद इधर अब को स्मार्टफोन, स्मार्टवर्च, टीवी, शूज, शू सब्सक्राइब करने के लिए यह ड्रेस्क्रिप्शन की लिंक से भी आप डिरेक्ट जॉइन कर सकते हैं सो जड़े ग्रूप जॉइन करें और ऑपर्स को ग्राप करें